इतिहास की पुस्तक पहला भाग अध्याई छे लेवी की वंशावली और लेवियों के वास्थान लेवी के पुत्र गेर्शोन, कहात और मरारी और कहात के पुत्र अमराम, इसहार, हेब्रोन और उज्जियल और अमराम की संतान हारून, मुसा और मरियम और हारून के पुत्र नादाब, अभिहु, अलियाजर और इतमार इलियाजर से पिनहास और पिनहास से अभीशु, अभीशु से बुक्की और बुक्की से उज्जी, उज्जी से जरहाह, जरहाह से मरायोत, मरायोत से अमर्याह, अमर्याह से अहितूब, अहितूब से सादोक, सादोक से अहिमास, अहिमास से अजर्याह, अजर्याह से योहनान और योहनान से अजर्याह उत्पन्न हुआ जो सुलिमान के यरुशलिम में बनाय हुए भवन में याजक का काम करता था फिर अजर्याह से अमर्याह, अमर्याह से यही तूब, यही तूब से सादोक, सादोक से शल्लुम, शल्लुम से हिल्कियाह, हिल्कियाह से अजर्याह, अजर्याह से सरायाह, और सरायाह से यहोसादाक उत्पन्न हुआ और जब यहोवा, यहुदा और यरुशलेम को नवुखदनेसर के द्वारा बंधुआ करके ले गया, तब यहोसादाक भी बंधुआ होकर गया। लेवी के पुत्र गेर्शुम, कहात और मरारी, और गेर्शुम के पुत्रों के नाम ये थे, अर्थात लिबनी और शीमी, और कहात के पुत्र अमराम, इसहार, हेबरोन और उज्जियल, और मरारी के पुत्र महली और मुशी, और अपने-पने पित्रों के घरानों के अनुसार लिवियों के कुल ये हुए. अर्थात, गेरशुन का पुत्र लिबनी हुआ. लिबनी का यहद. यहद का जिम्मा. जिम्मा का योआह. योआह का इदो. इदो का जेरह. और जेरह का पुत्र यातेर हुआ. फिर कहात का पुत्र अम्मीनादाब हुआ, अम्मीनादाब का कोरह, कोरह का असीर, असीर का एलकाना, एलकाना का एव्यासाप, एव्यासाप का असीर, असीर का तहत, तहत का उरियल, उरियल का उज्जियाह, और उज्जियाह का पुत्र शावुल हुआ, फिर एलकाना के पुत पुत्र अमासय और अहिमोत, एलकान का पुत्र सोपय, सोपय का नहत, नहत का एलियाब, एलियाब का यरोहाम और यरोहाम का पुत्र एलकाना हुआ, और शमुएल के पुत्र उसका जेठा योएल और दुसरा अभियाह हुआ, फिर मरारी का पुत्र महली, महली का लिबनी, जिमी का उज्जा, उज्जा का शीमा, शीमा का हग्याह और हग्याह का पुत्र असायाह हुआ। फिर जिनको दाउद ने संदुक के ठिकाना पाने के बाद यहवा के भवन में गाने के अधिकारी ठहरा दिया, वे यह है। जब तक सुलेमान यहुषलेम में यहवा के भवन को बनवा न चुका, तब तक वे मिलापवले तंबु के निवास के सामने गाने के द्वारा सेवा करते थे, और इस सेवा में नियम के अनुसार उपस्तित हुआ करते थे, जो अपने-पने पुत्रों समेत उपस्तित हुआ कर Samuel Elkanah का, Elkanah Yeroham का, Yeroham Eliel का, Eliel Toha का, Toha सूप का, सूप Elkanah का, Elkanah Mahat का, Mahat Amasai का, Amasai Elkanah का, Elkanah Yowel का, Yowel Ajariah का, Ajariah सपन्याह का, सपन्याह तहत का, तहत असिर का, असिर एव्यासाप का, एव्यासाप कोरह का, कोरह इसहार का, इसहार कहात का, कहात लेवी का, और लेवी इस्रायल का पुत्र था, और उसका भाई असाप जो उसके दहिने खड़ा हुआ करता था, वह बेरेक्याह का पुत्र था, और बेरेक्य शिमा का, शिमा मिकायल का, मिकायल बासयाह का, बासयाह मलकियाह का, मलकियाह एतनी का, एतनी जेरह का, जेरह अदायाह का, अदायाह एतान का, एतान जिम्मा का, जिम्मा शिमी का, शिमी यहत का, यहत गेर्शोम का, गेर्शोम लेवी का पुत्र था. और बाई और उनके भाई मरारी खड़े होते थे। अर्थात एताव जो किशी का पुत्र था। और किशी अबदी का। अब्दी मलुक का, मलुक हशब्याह का, हशब्याह अमस्याह का, अमस्याह हिलकियाह का, हिलकियाह अमसी का, अमसी बानी का, बानी शेमेर का, शेमेर महली का, महली मूशी का, मूशी मरारी का, और मरारी लेवी का पुत्र था. और इनके भाई जो लेविय थे वह परमिश्वर के भवन के निवास की सप्रकार की सेवा के लिए अर्पन किये हुए थे। और हरुन के वन्ष में ये हुए अर्थात उसका पुत्र एलियाजर हुआ और एलियाजर का पिनहास, पिनहास का अभीशु, अभीशु का बुक्की, बुक्की का उज्जी, उज्जी का जरह्याह, जरह्याह का मरायोत, मरायोत का अमर्याह, अमर्याह का अहितूब, अहितूब का सादोक और सादोक का अहिमास पुत्र हुआ और उनके भागों में उनकी छावनियों के अनुसार उनकी बस्तिया यह है अर्थात कहात के कुलों में से पहली चिठी जो हारुन की संतान के नाम पर निकली अर्थात चारो ओर की चरायों समयत यहुदा देश का हेबरोन उन्हें मिला परन्तु उस नगर के खेत और गाव यपणने के पुत्र कालब को दिये गए और हरुन की संतान को शरन नगर हेबरोन और चरायो समेत लिबना और यक्तिर और अपनी अपनी चरायो समेत एश्तमो, हिलेन, दबीर, आशान और बेथशेमेश और बिन्यमिन के गोतर में से अपनी अपनी चरायो समेत गेबा, अलेमेत और अनातोत दिये गए। उनके घरानों के सब नगर तेरह थे और शेश कहातियों के गोत्र के कुल अर्थात मनश्य के आधिक गोत्र में से चिठ्थी डाल कर दस नगर दिये गए और गिर्शोमियों के कुलों के अनुसार उन्हें इस्साकार, आशेर और नप्ताली के गोत्र और बाशान में रहने वा इस्राइलियों के कुलों के अनुसार उन्हें रुबेन, गाद और जुबलुन के गोत्रों में से चिठ्ठी डाल कर बारह नगर दिये गए। और इस्राइलियों ने लेवियों को ये नगर चरायों समेट दिये। और उन्होंने येहुदियों, शिमूनियों और बिन्यामिनियों के गोत्रों में से वे नगर दिये, जिनके नाम उपर दिये गए है। और कहातियों के कई कुलों को उनके भाग के नगर एप्रेम के गोत्र में से मिले। उनको अपनी अपनी चरायों समेत एपरें के पहाड़ी देश का शकेम जो शरन नगर था फिर गेरेज, योकमाम, बेथोरोन, आयालोन, गत्रिमोम और मनश्य के आधेगोत्र से अपनी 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 चरायों समेत आनेर और बिलाम शेश कहातियों के कूल को मिले. फिर गेर्शोमियों को मनश्य के आधेगोत्र के कुल में से तो अपनी अपनी चरायों समेत बाशान का गोलान और अश्तारोत और इस्साकार की गोत्र में से अपनी अपनी चरायों समेत केदेश, दाबरात, रामोत, आनेम और आशेर के गोत्र में से अपनी अपनी चरायों सम अपने अपनी चरायो समेत गालिल का केदेष, हम्मोन, किर्यातें मिले फिर शेश लेवियो अर्थात मरासियो को जुबलून के गोत्र में से तो अपनी अपनी चरायो समेत शिमोन और ताबॉर और यरिहो के पास की यर्दन नदी की पूर्व और रुबेन के गोत्र में से तो अपनी-अपनी चरायो समेत जंगल का बेसर, यहसा, कदेमोत और मेपाता और गाद के गोत्र में से अपनी-अपनी चरायो समेत गिलात का रामोत, महनैम, हेशोबोन और याजेर दिये गए